Hi friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ आलू बीन्स की एकदम मसालेदार और हेल्दी सब्ज़ी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले हम यहाँ पे कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में एक सर्विंग स्पून ऑयल गरम करेंगे। मैंने सरसों का ऑयल लिया है। इसको अच्छी तरीके से गर्म कर लें। उसके बाद एक छोटी चम्मच इसमें जीरा ऐड करेंगे और दो पिंच के बराबर मैं इसमें हींग ऐड कर रही हूँ। हींग का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है इसमें, तो आप हींग ज़रूर ऐड करें। हींग डाइजेशन के लिए भी अच्छी होती है, तो हींग आप ज़रूर ऐड कर लें। तो हींग ज़ीरे को थोड़ा सा चटकने देंगे। इसके बाद एक मीडियम साइज़ का प्याज मैंने यहाँ पे लिया है, बारीक चॉप करके प्याज को भी ऐड करेंगे और प्याज को हल्का ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। इस सब्ज़ी को आप लंच बॉक्स में ले जा सकते हैं, बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं। बहुत ही टेस्टी होती है, बच्चों को पसंद आती है और हेल्दी भी होती है। तो यहाँ पे प्याज देखिए ब्राउन हो गई है। प्याज ब्राउन होने के बाद मैंने यहाँ पे दो तीन कलियाँ लहसुन के लिए हैं बारीक चॉप करके, वो मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। और ऐड करने के बाद इसको एक डेढ़ मिनट के लिए चलाते हुए भून लेंगे। देखिए यहाँ पे लहसुन को भी मैंने एक डेढ़ मिनट के लिए भून लिया है। अब इसमें मैं एक बड़े साइज़ का टमाटर और एक हरी मिर्च को बीच में से स्लिट करके डाल रही हूँ। तो अब इसको भी चलाते हुए भून लेंगे। एक बार अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और उसके बाद हम इसमें कुछ मसाले शामिल कर लेंगे और मसालों के साथ ही टमाटर को अच्छी तरीके से सॉफ्ट होने देंगे। तो यहाँ पे मैं मसाले ऐड कर रही हूँ। आधा छोटी चम्मच मैंने नमक लिया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल सकते हैं। आधा छोटी चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर है और साथ में ही हम इसमें डालेंगे वन एंड हाफ टी स्पून यानी कि डेढ़ चम्मच के बराबर धनिया पाउडर। धनिया पाउडर डालेंगे। इसके बाद हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे। छोटी चम्मच के बराबर इसमें हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। और अब सारे मसालों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा पानी डाल करके इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे। टमाटर भी सॉफ्ट हो जाएंगे, मसाले भी इवनली कुक हो जाएंगे। पानी नहीं डालेंगे तो मसाले थोड़े से जल सकते हैं, इसलिए थोड़ा सा एक सर्विंग स्पून के बराबर मैंने यहाँ पे पानी डाल लिया और अब इसको दो तीन मिनट के लिए पकने देते हैं। दो से तीन मिनट मैंने इसे पका लिया। यहाँ पे टमाटर बिल्कुल अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो गए हैं और ये एकदम मसाले की तरह फॉर्म हो गया है। इसके बाद मैंने यहाँ पे बीन्स लिए हैं। तो बीन्स मैंने ढाई सौ ग्राम बीन्स लिए हैं, धो करके छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। बीन्स डाल लिए और मैंने दो बड़े साइज़ के आलू लिए हैं, उनको भी छोटे छोटे पीस में काट करके यहाँ पे ऐड कर लिया है। तो आलू बीन्स जो है बहुत हेल्दी सब्जी होती है, बच्चों के टिफ़िन के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है। ब्रेकफास्ट में बनाएं या लंच बॉक्स में दें। अब इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। मिक्स करके अब ढक करके मैं इसको दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरीके से पकने दूंगी। तो दो से तीन मिनट बिल्कुल लो फ्लेम पे पकाएंगे। पानी में इसमें बिल्कुल ऐड नहीं कर रही हूँ, ये अपने ही मॉइस्चर में पकेगी। आपको लगता है तो आप इसमें एक चम्मच के बराबर पानी डाल करके इसको ढक करके पका लीजिए। इस सब्जी को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, बस इतना टाइम लगेगा जितने में आलू अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। तो यहाँ पे देखिए सब्जी हमारी बन के रेडी है। एक बार आलू को चेक कर लीजिए और बीन्स हमारे बहुत जल्दी पक जाते हैं। तो बस आलू बीन्स की ये सब्जी झटपट से रेडी हो जाती है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता। ब्रेकफास्ट में आप इसे बनाएं पूरी के साथ, पराठे के साथ, बहुत ही मज़े की सब्जी लगती है। तो यहाँ पे देखिए आलू भी अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसमें मैं थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर डाल रही हूँ।
वन फोर टी स्पून के बराबर गरम मसाला पाउडर। बहुत ज़्यादा मसाले इसमें नहीं अच्छे लगते हैं। हल्के मसालों के साथ इस सब्ज़ी को बनाएँगे तो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो यहाँ पे मैंने देखिए वन फोर टी स्पून गरम मसाला पाउडर डाल दिया। इसको अच्छी तरीके से मिक्स करना है और ढक के छोड़ दें आप दो मिनट के लिए और उसके बाद आप इसे डिश आउट कर सकते हैं। गर्मा गर्म पूरी पराठे के साथ सर्व करें, रोटी के साथ खाएँ। बहुत ही मज़े की हेल्दी सब्ज़ी हमारी रेडी है। तो आप भी इस तरीके से आलू बीन्स की सब्ज़ी बनाएँ और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। And thanks for watching this video.